Friends, welcome to my channel safety in pocket. आज हम डिस्कस करेंगे LOTO के बारे में। ये LOTO क्या होता है और LOTO का मीनिंग क्या है, LOTO क्यों होता है, कब इसे अप्लाई किया जाता है, कैसे LOTO किया जाता है और इसका प्रोसीजर क्या है। LOTO का मतलब है कि लॉकआउट एंड Tagout. जब इंडस्ट्री में एक मशीन और इक्विपमेंट में मेंटेनेंस और रिपेयर का कुछ काम किया जाता है, तब अदर एम्प्लॉयज़ को इस इक्विपमेंट को स्टार्ट ना करने के लिए वार्निंग देने के लिए LOTO प्रोसेस अप्लाई किया जाता है। जब तक ये LOTO नोटिस रिमूव नहीं किया जाएगा, कोई भी उस मशीन को स्टार्ट नहीं करेगा। तो अभी देखेंगे लॉकआउट क्या होता है, Tagout क्या होता है। Now let's see what is lockout. Lockout means एक मशीन और इक्विपमेंट को इनऑपरेटिव और पावर आइसोलेशन करना, जिसकी वजह है कि that machine can not be started और यूज्ड। लॉक इंडिकेट करता है कि वो मशीन और इक्विपमेंट फॉल्टी है और अंडर रिपेयर और मेंटेनेंस है, और जब तक लॉक प्रेजेंट है कोई उस मशीन को ऑपरेट नहीं करेगा। अभी देखेंगे कि Tagout क्या होता है। Tagout का मतलब है कि एक टैग टैग करना, जो इंडिकेट करता है कि वो मशीन अंडर रिपेयर और मेंटेनेंस है और नो वन शुड टच और यूज दैट मशीन। जब लॉकआउट पॉसिबल नहीं होता है उसी टाइम Tagout ज़्यादा ज़रूरी होता है, लेकिन tag out also can be used with lockout for further precaution. ज़्यादा प्रिकॉशन लेने के लिए और ज़्यादा सेफ्टी मेजर करने के, मेंटेन करने के लिए लॉकआउट के साथ Tagout भी ज़रूरी होता है। अभी देखेंगे कि LOTO कैसे यूजफुल होता है। एक मोटर और एक स्विच और स्टार्टर और इक्विपमेंट की अनएक्सपेक्टेड स्टार्टिंग और ऑपरेशन के द्वारा होने वाला एक्सीडेंट को प्रिवेंट करने के लिए LOTO ज़्यादा यूजफुल होता है। जब जब एक electric line, vessel, pipe, pipeline, source of supply of power, energy flow सभी को रिपेयर और मेंटेनेंस करना होता है, तब ये सभी को आइसोलेट करना पड़ता है। फॉर दिस पर्पज सभी स्विच, लीवर, सभी switch, lever, valve, control knob को लॉक्ड अप पोजीशन में पॉजिटिव लॉकिंग करके रखना चाहिए। उसके साथ टैगिंग भी करना चाहिए, जो कि इंडिकेट करता है not to open the lock और ऑपरेट दैट स्विच और valve etcetera. Now let's see multiple locking क्या होता है और कैसे होता है। जब एक ज़्यादा, जब एक से ज़्यादा डिपार्टमेंट को सेम स्विच, वाल्व और इक्विपमेंट को लॉकआउट करना होता है, तभी हर एक डिपार्टमेंट को अपना अपना लॉक एंड टैग अप्लाई करना पड़ता है। मल्टीपल लॉकिंग में हर एक की डिफरेंट होना चाहिए और no master key should be available, कोई भी मास्टर की नहीं होना चाहिए।
In case of difficulty lock may be broken down but no duplicate key should be available. जब कोई डिफिकल्टी होता है हम लॉक को तोड़ सकते हैं लेकिन कोई डुप्लीकेट की नहीं रखना चाहिए। अभी देखेंगे कि LOTO की प्रोसीजर क्या होता है और इसको कैसे किया जाता है। लॉकिंग और टैगिंग करने से पहले कंसर्न्ड ऑपरेटर और यूजर को ये इन्फॉर्म करना चाहिए कि लाइन, स्विच, स्विच वाल्व और इक्विपमेंट आइसोलेट और डी एनर्जाइज्ड होने वाला है और उनको काम बंद करके ठीक करने के लिए टाइम देना चाहिए। सेकेंड प्रोसीजर क्या है? Plan the shutdown and make the system off. Shutdown को सेफली प्लान करना चाहिए, उसके बाद सिस्टम को ऑफ करना चाहिए। थर्ड प्रोसीजर है कि insert lock and attach tag. Lock insert करना चाहिए और लॉक करना चाहिए, उसके साथ टैग भी अटैच करना चाहिए। Next one is test the isolation is positive and as per the as per expectation. अभी हमको चेक करना चाहिए आइसोलेशन ठीक से हुआ है, कोई लीकेज करंट पास नहीं हो रहा है और जैसे हम चाहते थे वैसे ही हुआ है। फिफ्थ प्रोसीजर क्या है? जब रिपेयर और मेंटेनेंस कंप्लीट हो जाता है तभी लॉकिंग एंड टैगिंग को रिमूव करना चाहिए। एंड सिक्स्थ सिक्स्थ प्रोसीजर है और लास्ट प्रोसीजर है कि अगेन कंसर्न ऑपरेटर को काम खत्म हो गया, LOTO रिमूव हो गया, अभी वो लोग सेफली काम कर सकते हैं, इन्फॉर्म करना चाहिए। Thank you for watching. Hope you all have got some knowledge about LOTO. Please watch, like and share the video and don't forget to subscribe my channel. Thank you.